मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने चंडीगढ़ में मीडिया से रूबरू होते हुए कहा कि ये साल कोविड का साल रहा है। कोविड का प्रभाव सामान्य जीवन पर जैसे पड़ा, वैसे ही सरकारी कामकाज पर भी इसका असर पड़ रहा है। जो कामकाज था वो करीब दो महीने तक बंद भी रहा। कोविड के दौरान सरकार को पांच हजार करोड़ का अतिरिक्त कर्ज लेना पड़ा है। सीएम ने कहा कि वेतन, पेंशन समेत सभी को लगभग समय पर भुगतान किया गया है। कोविड की स्थिति थोड़ी ठीक हुई, लेकिन अब फिर बढ़ने लगी है, जिसको लेकर बैठक करके जरूरी दिशा निर्देश दिए हैं। सीएम ने कोविड के चलते गाइडलाइंस व सावधानी बरतने के निर्देश दिए हैं। वहीं उन्होंने कहा कि टीकाकरण जारी है। अभी तक करीब तीन लाख लोगों को वैक्सीनेशन दी जा चुकी है। प्राइवेट अस्पताल को भी जो पैनल पर उनको वैक्सीनेशन के लिए खोल दिया है। आवश्यकता पड़ने पर वैक्सीनेशन के सेंटर बढ़ाए जाएंगे। वहीं उन्होंने निजी उद्योग में पचहत्तर फीसदी रोजगार के प्रश्न पर कहा कि राज्यपाल ने आज ही अपनी संतुति दे दी है, जल्द अधिसूचना जारी होगी। वहीं उन्होंने एक अन्य प्रश्न का उत्तर देते हुए कहा कि 2014 व 15 में 70,900 करोड़ कर्ज था, जबकि बिजली कंपनियों का कर्ज जोड़ें तो ये अट्ठानवे हजार करोड़ कर्ज बनता है। स्टेट जीडीपी तीन लाख निन्यानवे हजार करोड़ 2014 में थी, जो आज आठ लाख अट्ठावन हजार करोड़ है। वहीं उन्होंने मीडिया से रूबरू होते हुए कहा कि 2014 के अगस्त में तिहत्तर पॉइंट इक्कीस रुपये पेट्रोल था, 2015 में 70 के करीब हुआ, 2019 में तिहत्तर पॉइंट नवासी हुआ, अभी चौरासी रुपये प्रति लीटर हुआ है। सीएम ने कहा कि इतना रेट बढ़ना सामान्यतः सभी चीजों में होता है। वहीं किसानों के आंदोलन को लेकर सीएम ने कहा कि किसान के नाम से जो आंदोलन चल रहा है, इसमें किसानों को बदनाम करवाने की कोशिश हुई। किसानों को खड़ी फसल जलाने के लिए बहकाने की कोशिश शुरू कर दी और दूध के रेट बढ़ाने की बात कही गई। वहीं सीएम ने किसानों से अपील की और कहा, ऐसे आह्वान ना करें। वहीं दूसरी ओर कृषि मंत्री ओपी धनखड़ भी मीडिया से रूबरू हुए। उन्होंने कहा कि कृषि कानून किसान को यह आजादी देते हैं कि ये कृषि कानून पूरी तरह से किसानों के हित में है। वहीं धनखड़ ने कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस नेताओं पर तीखा वार किया। खड़ी फसल को तबाह करने के सवाल पर धनखड़ ने कहा कि सच्चा किसान कभी फसल तबाह नहीं करता।
पूरे देश भर में एक लक्ष्य लिया है कि 6 अप्रैल भारतीय जनता पार्टी का स्थापना दिवस है। 41 वर्ष जो है वो 6 अप्रैल 1980 को भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हुई थी। तो प्रदेश भर में स्थापना दिवस मनाना उसके साथ कुछ संगठनात्मक लक्ष्य रखे हैं। तो जो किसानों के बड़े बड़े हितों की बात करते हैं, किसानों की पैरवी की बात करते हैं, वो किसानों के लिए मामूली चीजें भी नहीं करवा पाए थे। स्वामीनाथन रिपोर्ट का इंप्लीमेंटेशन किसी ने हाथ पकड़े थे क्या कांग्रेस पार्टी के? कांग्रेस पार्टी क्यों उसको छह वर्षों तक अपने पैरों नीचे दबाई बैठी रही और उसी के नीचे फिर हुड्डा कमेटी की रिपोर्ट को दबा दिया। कांग्रेस पार्टी केवल किसान हित की बात करती है। ये वही लोग हैं जिन्होंने डेढ़ डेढ़ रुपए के चेक दिए थे, लोगों के पास हैं वो चेक, जो हुड्डा साहब के पहुंचाए हुए चेक लोगों ने अपने पास रखे हुए हैं। इसलिए ये ये कोई किसान हितैषी नहीं है। केवल किसानों के आंदोलन पर जिनकी राजनीतिक बेतरणी जो है पार करने के चक्कर में है, जिनके हालात खराब हैं, क्योंकि अपनी लीडरशिप के भरोसे ये आगे नहीं बढ़ सकते। इनकी जो केंद्रीय नेतृत्व है वो सरसों और तोरिया में अंतर नहीं बता सकता।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।